Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, bihar board आज class 12th का इंग्लिश का एग्ज़ाम था, तो आशा करता हूँ आपका अच्छा गया होगा। तो मैं आप लोगों के लिए सेट ई है मेरे पास, ई का आंसर की इंग्लिश का लेकर के आया हूँ। यदि मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आपके पास और भी कोई सेट है तो कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन तो सेम ही रहता है, क्वेश्चन नंबर सिर्फ डिफरेंट रहता है। तो मिलाएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था आपका, वो फर्स्ट क्वेश्चन जो है मेरे पास कट गया है पीडीएफ बनाने में शायद। तो फर्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर है बी बिल्कुल सही है, बी आप टिक कर लेंगे, क्वेश्चन नहीं है मेरे पास। सेकंड क्वेश्चन था, सेकंड क्वेश्चन पूछा गया था the flat caught fire all the things were burnt, choose the correct combination. इसमें से क्या करेक्ट कॉम्बिनेशन है? तो टू का आंसर हो जाएगा बी बिल्कुल सही है, the flat have caught fire all the things were burnt, इस तरह से सही लिखा हुआ है, सही combination. He is a man of, man of correct option इसमें चुनना, he is a man of, तो थ्री का जो आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, मैन ऑफ लेटर्स। क्या होता है मैन ऑफ लेटर्स? ये फ्रेज लिखा हुआ है ए मैन ऑफ, तो मैन ऑफ लेटर्स होता है। फोर्थ क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ, fill in the blanks, we met a lot of people dash our holidays. तो फोर्थ का जो आंसर हो जाएगा ए, यहाँ पर ऑन प्रीपोजिशन का यूज होगा। We met a lot of people on our holidays, on बिल्कुल सही आंसर है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन था choose the correct spelled word, correct spelled word कौन सा है इसमें से? क्वेश्चन नंबर है आपका फाइव, फाइव का आंसर हो जाएगा बी एक्विंटेंस, A C Q U A I N T A N C E बिल्कुल सही स्पेलिंग है। सिक्स नंबर में पूछा था चेंज का साइनोनाइम पूछा था, change, choose the correct synonym of change, six number, तो इसका आंसर हो जाएगा ए अल्टर। साइनोनाइम्स पूछा था चेंज बदलना, अल्टर मतलब ये होता है बदलना, अल्टरनेट सुने होंगे आप लोग। The synonym of show, show मतलब दिखाना होता है, शो का साइनोनाइम्स पूछा था, साइनोनाइम्स जो हो जाएगा सेवन का जो हो जाएगा आंसर डी एग्जी, एग्जिबिट, एग्जिबिट मतलब भी होता है शो दिखाना। एट्थ नंबर क्वेश्चन पूछा था by whom the bird killed, active voice इसका पूछा था, who killed the bird, इसका आंसर हो जाएगा who killed the bird. देख लीजिए एट का कौन सा आंसर है, C, who killed the bird, C बिल्कुल सही आंसर है। नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है the synonym of natural, natural का पूछा था साइनोनाइम्स, एंटोनाइम्स पूछा था, आर्टिफिशियल हो जाएगा, नेचुरल का आर्टिफिशियल, डी बिल्कुल सही आंसर है। टेन नंबर पूछा था our path is beset dash difficulty, यहाँ प्रीपोजिशन पूछ रहा है, दस का आंसर हो जाएगा D, the path is beset in difficulties, in difficulties बिल्कुल सही आंसर है। इलेवन नंबर का क्वेश्चन था I dash you to read the book carefully, तो यहाँ पर देखना है इलेवन नंबर में क्या होगा, I advise you to read the book carefully, ये बिल्कुल सही आंसर है। I advice, मैंने तुम्हें एडवाइस किया था बुक को अच्छी तरह से पढ़ो। ट्वेल्व नंबर का question dash I could sing comma I would have sung. तो यहाँ पर पूछा है ये कौन सा जो है प्रीपोजिशन लगेगा इसमें से, तो ट्वेल्व का जो आंसर हो जाएगा A, if, if I could sing, यदि मैं गा सकता, I have संग, यदि मैं गा सकता तो गाता। इफ बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट है। थर्टींथ नंबर क्वेश्चन जो पूछा गया था, he has dash the prize. Thirteenth number होता था he has dash the prize. Thirteen number का जो आंसर हो जाएगा ही हैज वन, हैज के बाद we three का यूज होता है, हैज के बाद we three, तो वन बिल्कुल सही हो जाएगा option number D. Fourteen number पूछा था करेक्ट सेंटेंस इसमें से चूज करना था फोर्टीन नंबर में, तो हम देख रहे हैं जल्दी जल्दी में मैं आंसर बता रहा हूँ। You have, you vote as you are eighteen, ये बिल्कुल सही इसमें से है। फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन पूछा था, फिफ्टीन नंबर का पूछा था dash he went for a walk. यहाँ पर पूछा था फिल इन द ब्लैंक्स में आपको करेक्ट फ्रेज भरना है। फिफ्टीन नंबर में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, as usual he went for a walk. Sixteen number पूछा था I can not give you money dash I have none. यहाँ पर इस प्रीपोजिशन भरना था, choose the correct option sixteen number में, इसका आंसर हो जाएगा C, I can not give you money if I have none, if I have none. Seven sixteen number का आंसर बता दिया, इफ होगा। सेवनटीन नंबर में rules, rules dash be observed at all cost, तो सेवनटीन का जो आंसर हो जाएगा ए बिल्कुल सही है, शुड हो जाएगा answer, rules should be observed at all cost. Eighteen number का क्वेश्चन था she has learned her lesson, इसको पैसिव वॉइस बनाना है तो हैज लर्नड है तो इसका हो जाएगा आंसर जो एटीन का जो हो जाएगा D, her lesson has been learned by her, D बिल्कुल सही आंसर है। ट्वेंटी नंबर में dash is bad for health, तो स्मोक हो जाएगा या स्मोकिंग, स्मोकिंग बिल्कुल सही आंसर है। ट्वेंटी का जो आंसर हो जाएगा डी बिल्कुल सही है, smoking is injurious bad for health. ऐसा सेंटेंस सुना भी होगा आप लोगों ने। Holi is dash important festival, Holi is an important festival होगा। ट्वेंटी वन का जो आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का बी बिल्कुल सही है, एन इंपॉर्टेंट फेस्टिवल। ट्वेंटी टू इसमें से पूछा है spelled word, correctly spelled word, A C T U L actual, actual ये बिल्कुल सही है, एक्चुअल सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। I will never forgot this experience, इसको पैसिव वॉइस बनाना है दिस, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का जो आंसर हो जाएगा बिल्कुल सी बिल्कुल सही है, this experience will never be forgotten by me. Next question जो पूछा गया था ट्वेंटी फोर नंबर इसमें पूछा था one who dies for noble cause is a. Twenty four number में पूछा था ऐसा आदमी जो नोबल कॉज के लिए मरता है तो उसको क्या कहते हैं ट्वेंटी फोर का, तो आंसर ए हो जाएगा मार्टियार, मतलब देशभक्त, ठीक है। He introduced me dash his relatives, he introduced me dash his relatives, he introduced me to his relatives, तो ऑप्शन नंबर सी में टू है, टू बिल्कुल सही हो जाएगा। ट्वेंटी सिक्स नंबर, ट्वेंटी सिक्स में पूछा था she met her brother she was glad, इसको कॉम्बिनेशन बनाना है कौन सा अच्छा है, तो she was glad to meet her mother, ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था he told me are you hungry, इसको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना था ट्वेंटी सेवन नंबर, तो इसका आंसर हो जाएगा B, he asked me if I was hungry. Twenty nine number success depends dash hard labour, twenty nine का जो आंसर हो जाएगा सक्सेस डिपेंड्स ऑन, डिपेंड्स के साथ हमेशा ऑन प्रीपोजिशन लगता है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। He dash a thief last night, thirty में पूछा था he saw a thief last night, तो सी में सॉ है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Give one word substitution, one word substitution, इसके लिए वन वर्ड बताना। A person who presents a radio, thirty one, a person who presents a radio is known as anchor. Thirty two number पूछा था his honesty and faithfulness dash unquestionable, तो इसका जो आंसर हो जाएगा his honesty and faithfulness is, is unquestionable, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। Next he is happy of being here, इसको अंडरलाइंड वर्ड के जगह क्या होगा ये पूछा था, एंटोनाइम्स क्या होगा हैप्पी का, तो हैप्पी का जो है एंटोनाइम्स होता है वो होता है सैड, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। थर्टी थ्री का जो आंसर हो जाएगा बी। थर्टी फोर नंबर में पूछा था इसको नरेशन इनडायरेक्ट में बदलना है, Ram said to Shyam what are you reading, what are you reading, तो हम जान रहे हैं थर्टी फोर नंबर का जो आंसर हो जाएगा ये ए बिल्कुल सही है, Ram asked Shyam what he was reading. Choose the correctly spelled word, correctly exhibition का spelling E X H I B I T O N exhibition, ये बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर सी थर्टी फाइव का बिल्कुल सही है। थर्टी सिक्स का क्वेश्चन पूछा था you need to buy dash dictionary, thirty six में पूछा था you need to buy dash dictionary, buy a dictionary, ये बिल्कुल सही है। थर्टी सेवन में is there dash money in your packet, thirty seven का जो आंसर हो जाएगा सी बिल्कुल सही है, is there any money in your packet. 38 number का जो क्वेश्चन था, choose the one odd one, इसमें से ऑड कौन सा है? Fox, leopard, lion, pigeon. Pigeon इसमें से उड़ता है तो ये सब ऑड है। 39 का जो पूछा था, 39 में पूछा था bring dash inkpot for me, यहाँ पर पूछा था एन इंकपॉट, बिल्कुल सही आंसर है, एन बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर। 40 नंबर में जब पूछा था he lives in a two house, he lives in a two dash house, तो यहाँ पर 40 का जो आंसर हो जाएगा ए बिल्कुल सही है, स्टोरी। 41 में जॉन और Mary dash gone to Kolkata, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन चूज करना है 41 में, तो इसका आंसर बी हो जाएगा, जॉन और Mary has gone to Kolkata. Praveen rode straight, Praveen rode straight dash the arena. 42 का जो आंसर हो जाएगा option number B in. 43 number में I would have bought a new car for her but it dash expensive, it was होगा या आर होगा कि वेयर होगा कि क्या होगा। 43 नंबर का जो आंसर हो जाएगा आपका C, it was very too expensive. 44 number का क्वेश्चन जो पूछा गया था, the aeroplane flies faster than birds, इसका negative sentence, the aeroplane does not fly faster than birds, तो 44 का जो आंसर हो जाएगा ए बिल्कुल सही है। 45 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, he was brought dash by his aunt after his mother death, तो यहाँ पर करेक्ट प्रीपोजिशन पूछा है, he was brought, he was brought dash by his aunt, तो he was brought up by his, by his aunt after his mother's death, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट 46 का जो पूछा गया था, choose the incorrect sentence, incorrect choose करना है, तो we saw deers in the zoo, यहाँ पर डियर्स नहीं होगा डियर होगा, we to के बाद हमेशा वर्ब वन का यूज होता है, डियर्स का यूज नहीं होता है, प्लूरल का यूज नहीं होता है। We saw, keep quiet we dash to the radio, we keep quiet we dash to the radio. 47 में पूछा गया था we quiet, keep quiet we dash to the radio, तो we are listening to the radio, A option बिल्कुल सही है। नेक्स्ट 48 नंबर में पूछा था करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, तो फर्दर का जो स्पेलिंग होता है F U R T H E R further, C option बिल्कुल सही है। This nonsense will not be tolerated by me, इसका एक्टिव वॉइस बनाना है, I will not tolerate this nonsense, B option बिल्कुल सही है। 49 का बी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट 50 नंबर में पूछा गया था we dash keep our country free from racial prejudices. यहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब क्या आएगा, तो we should जो होता है 50 में शुड यहाँ पर अच्छा होगा, शुड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर डी। 51 नंबर में पूछा था हैव यू डैश हिम, यहाँ पर करेक्ट टेंस लगाना है, तो हैव यू, हैव लिखा है तो वर्ब 3 का यूज होगा, have you seen, seen him, D option बिल्कुल सही होगा 51 का। 52 नंबर में पूछा गया था he told the boy not to sit there, इसका डायरेक्ट नरेशन बनाना था। 52 नंबर, 52 नंबर का आंसर हो जाएगा D, didn't sit here he said the boy. Next 53 number, do you dash your first teacher, do you remember होगा, remember the your first teacher, C option बिल्कुल सही आंसर है। 54 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था after his death the seat remained vacant, vacant का यहाँ पर पूछा था the correct meaning of the underlined word, vacant का मतलब होता है इम्प्टी, ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है। 55 नंबर में पूछा गया था he is attentive to his duty, attentive to his duty बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। 56 नंबर में पूछा गया था when I finished my work I asked, asked dash teacher to check it. 56 का आंसर हो जाएगा C, I asked my teacher to check it. Those are probably the dash furniture in the showroom. 57 का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही ऑप्शन है। 58 नंबर पूछा था they made her dash a new contract, तो 58 का आंसर हो जाएगा C, they made her singing, singing a new contract, signing होगा, सॉरी साइनिंग यहाँ पर होगा, signing a new contract. Next 59 number में catching the earlier train will give us dash to do some shopping. 59 का जो आंसर हो जाएगा option number A chance. 60 number का क्वेश्चन था Reshma bought what she wanted, यहाँ पर क्वेश्चन टैग यूज करना है, तो 60 का जो आंसर हो जाएगा option number D did not see, didn't see बिल्कुल सही आंसर है। तो मेरे पास अभी तक 60 ही क्वेश्चन आया है, यदि नेक्स्ट क्वेश्चन भी आता है तो मैं यहाँ पर पार्ट 2 का वीडियो बनाऊंगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।